Samajwadi party के कद्दावर नेता आजम खान से मिलने के लिए आज कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय सीतापुर जेल पहुंचे थे, लेकिन जेल प्रशासन का कहना है कि आजम खान ने किसी भी पॉलिटिकल नेता से मिलने से इनकार कर दिया, इसलिए अजय राय की मुलाकात आजम खान से नहीं हो सकी। हमारे साथ बातचीत के लिए इस वक्त प्रदेश प्रवक्ता मनोज राय धूपचंडी जी, हम उनसे बातचीत करेंगे। सर, samajwadi party के जो कद्दावर नेता हैं आजम खान, उनसे मिलने के लिए कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष पहुंचे थे, उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया है, जैसा कि जेल प्रशासन का कहना है। क्या प्रतिक्रिया होगी?
देखिए, अजय राय जी को कम से कम पहले पता करके और पहले समय लेकर के जाना चाहिए। वो किसी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं तो उस पद की गरिमा का उनको ध्यान रखना चाहिए। और आजम खान साहब कोई सामान्य कैदी तो है नहीं कि आप चले गए और आपसे तुरंत वो मिल लेंगे। इनको बाकायदे पहले अपने वहाँ के लोकल बॉडी से जो इनके अध्यक्ष रहते हैं उनसे समय लेते, फिर जाते मिलने के लिए। मुझे लगा जल्दीबाजी कर दिए और पहले से ये मीडिया में आ गया कि मिलने जा रहे हैं, मिलने जा रहे हैं, उसमें तमाम प्रतिक्रियाएं सोशल मीडिया पे आने लगी, जबकि वास्तव में आजम खान साहब के ऊपर पहले मुकदमा तो कांग्रेसियों ने ही कराया था। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए प्रदेश अध्यक्ष को।
क्या लगता है पिछले दिनों जैसा कि हमने देखा था जो तल्ख टिप्पणियाँ, टिप्पणियाँ थी दोनों तरफ से जो देखने को मिली थी, कहीं इसके पीछे की वजह ये तो नहीं ना है कि लगातार जिस तरीके से कांग्रेस की तरफ से samajwadi party के नेताओं के लिए लगातार बोला जा रहा है?
नहीं नहीं, ये देखिए आजम खान साहब का कद इतना बड़ा है कि UTTAR PRADESH में किसी कांग्रेसी का उतना बड़ा कद है नहीं। मैंने कहा ना कि एक हर आदमी का एक डेकोरम होता है। आजम साहब से अगर आप मिलने जा रहे हैं तो आप पहले उनसे समय लेकर के तब जाते। आप मिलने जा नहीं रहे हैं, आप जब मिलने जा रहे हैं तो आप उसका प्रचार पहले कर दे रहे हैं। सोशल मीडिया पे पक्ष विपक्ष पे बातें शुरू हो जा रही हैं, तो सामने मतलब ये लगेगा कि आपकी जो आपकी जो मंशा है वो सहानुभूति नहीं है। तो ऐसे मुझ-, मैं समझता हूँ कि इस तरीके के फैसले जल्दीबाजी में ले रहे हैं और अजय राय जी जल्दीबाजी में हैं, उनको थोड़ा धैर्य रखना चाहिए। अभी अपने संगठन को बनावें क्योंकि आगे बड़ा चुनाव है।
अ, पिछले दिनों हमने देखा था जिस तरीके से तल्ख टिप्पणियां दोनों तरफ से की जा रही थी, लेकिन उसके बाद, अब उसके बाद जब पोस्टर वार देखने को मिल रहा है, कांग्रेस कार्यालय के बाहर लखनऊ में एक पोस्टर लगा था जिसमें rahul gandhi को 2024 में पीएम पद के लिए देखा जा रहा था। इसके अलावा अजय राय को 2027 में मुख्यमंत्री पद के लिए देखा जा रहा था। इस पोस्टर को लेकर के तमाम प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं।
देखिए, कांग्रेस एक इंडिया गठबंधन की एक संगठन मतलब जो बना है गठबंधन, उसका एक अंग है। उनके कार्यकर्ता अपना प्रधानमंत्री बनावें, किसी को मुख्यमंत्री बनावें, लेकिन UTTAR PRADESH में वास्तविक हकीकत क्या है, सबसे पहले इस पे काम करना चाहिए। जो जिस लड़ाई से लड़ना है आपको, जितनी बड़ी लड़ाई लड़नी है उसकी तैयारी करिए, कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करिए, उनके यहाँ जाइए, बूथ पे देखिए काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। बूथ पे भी भारतीय जनता पार्टी गड़बड़ करती है, इन सब चीज़ों को करना चाहिए। अब पोस्टर लगा लेने से कोई प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री नहीं हो जाएगा, लेकिन अब कांग्रेस कार्यकर्ता लगा रहे हैं तो ये उनकी अपनी
लेकिन देखिए, जब मामला प्रकाश में आया तो कांग्रेस ने उस पोस्टर को जो है तुरंत फड़वा के डस्टबिन में डलवा दिया था। लेकिन उस पोस्टर में कहीं ना कहीं ये भी दर्शाया गया था कि Samajwadi party का कोई जनाधार नहीं है और Samajwadi party का जन्म ही कांग्रेस की एक गलती से हुआ है।
नहीं नहीं नहीं, Samajwadi party का जन्म अगर कांग्रेस की गलती से हुआ है तब तो शीर्ष नेतृत्व को माफ़ी मांगना चाहिए। भाई कांग्रेस जो समाजवादी नेता हैं वो आज आज़ादी के समय के हैं। समस्या इस बात की है कि लोग इतिहास को पढ़ते नहीं हैं, लोग अपने नेता को खुश करने के लिए कुछ भी लिखे जा रहे हैं। समाजवादी जो है आंदोलन देश की आज़ादी के समय से चल रहा था और इंदिरा गांधी जब इमरजेंसी लगाई थी तो सारे समाजवादी नेता जेल गए थे। एक सतत संघर्ष का पिछड़ों को, दलितों को, अल्पसंख्यक को समान अधिकार मिले, ये समाजवाद का काम है और इस पे समाजवादी लोग संघर्ष करते हैं। अब कोई आदमी किसी नेता को खुश करने के लिए कौन सा पोस्टर लगा रहा है, उनकी पार्टी जाने, उनके लोग जाने कि वो क्या कर रहे हैं। जबकि वास्तव में UTTAR PRADESH में Samajwadi party ही लड़ सकती है भाजपा से, बाकी अभी किसी के पास वार्ड अध्यक्ष भी नहीं है।
जिस तरीके से बयानबाजी हो, जिस तरीके से तमाम चीज़ें सामने निकल कर आ रही है, क्या लगता है कि इंडिया गठबंधन जो है ऐसे ही बना रहेगा 2024 चुनाव के लिए?
नहीं, इंडिया गठबंधन बना रहेगा। बड़ा लक्ष्य भाजपा को हराना है। अब कोई क्या बोल रहा है इस सवाल पे नहीं जाना है। बड़ा लक्ष्य भाजपा को हराना और हम लोग उस दिशा में काम कर रहे हैं। हम संगठन को मजबूत कर रहे हैं, हम अपनी बूथ कमेटियों को ठीक कर रहे हैं। जो कमी है जो निर्वाचन आयोग में हम लोग भेज रहे हैं, लगातार हम इस दिशा में काम कर रहे हैं जिससे हम भाजपा को हरा सकें। बयानबाजी करने से कुछ नहीं होने वाला, हमें पता है, इसलिए हम अभी फ़िलहाल भाजपा को हराने के लिए अपने संगठन को मजबूत करने में लगे हैं।
तो ये थे हमारे साथ बातचीत के लिए प्रदेश प्रवक्ता मनोज राय धूपचंडी जी, जिन्होंने हमसे तमाम मुद्दों पे बातचीत की। वाराणसी से विनीत श्रीवास्तव, Bharat Samachar.